नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Silver MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Silver MCX का चार्ट है, जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो लाइव मार्केट चल रहा है उसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में, आने वाले सेशन में कौन से रेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं और किस तरीके का ट्रेंड अभी चल रहा है और, और क्या चांसेस हैं कि उसमें ऊपर या नीचे जाने के क्या किस तरीके से चांसेस रह सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Silver MCX का चार्ट। दोस्तों, ये पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे यहाँ हम देख रहे हैं कि कल एक गैप अप ओपनिंग हुई थी और मार्केट ऊपर रहा था और ऊपर भी इस तरीके से रहा था कि कंटिन्यूसली मार्केट में एक स्ट्रेंथ बनी हुई थी, जिसमें हमने इवनिंग सेशन के बाद थोड़ा सा एक डाउन साइड आते हुए देखी, जिसमें इसने लो ब्रेक नहीं करा था अपना और उसके ऊपर ही प्राइसेस को होल्ड करके रखा। जो क्लोजिंग थी इसकी वो सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के जस्ट नीचे हुई है और अभी आज हमने देखा कि एक अच्छी गैप अप ओपनिंग के साथ मार्केट ने अपनी शुरुआत करी है और कंटिन्यूसली एक तेज़ी अभी बनी हुई है इसमें। देखिए दोस्तों, एक प्राइस था जो मैं बात कर रहा था कॉमेक्स में 25.33, वो कल ब्रेक नहीं हुआ था पर वो टच ज़रूर, मतलब टच भी नहीं हुआ था। 25.30 का उसने हाई लगाया था, वहाँ से करेक्शन उसने दिखाई थी। हाई बिल्कुल अपने रेजिस्टेंस उस ब्रेकआउट लेवल के जस्ट नीचे तक उसने टच किया था, ब्रेक नहीं किया था, मार्केट नीचे आया और अभी फ़िलहाल उसने मार्केट ने उसके ऊपर के प्राइसेस को होल्ड करके रखा है। ये एक साइन इस चीज़ का है कि मार्केट में एक स्ट्रेंथ जो है वो तो बनी हुई है। अब देखिए आगे का व्यू जो है वो इस तरीके से है कि स्ट्रेंथ अभी सिल्वर में बनी रही, कोई भी करेक्शन अगर आती है तो वो हमारे लिए एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी हो सकती है और किस लेवल तक हो सकती है उस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि गोल्ड और सिल्वर दोनों में जिस तरीके का कोरिलेशन चल रहा है इसकी मैं लगातार आपसे बात कर रहा हूँ कि गोल्ड में एक करेक्शन जब आएगी तो तेज़ आएगी, सिल्वर में अगर कोई स्ट्रेंथ बनेगी तो वो ज़्यादा स्ट्रांग बनेगी और इन दोनों का जो डिफरेंस है ये बढ़ता चला जाएगा। ठीक है, अभी हम इसे कंटिन्यूसली कई दिनों से इन, इस चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं कि गोल्ड में एक सेलिंग प्रेशर बना हुआ है और सिल्वर में वही थोड़ा सा कम है। दोस्तों, इस सिल्वर में जो रैली है ये कंटिन्यूसली चल रही है, लगातार चल रही है, कहीं पर कोई स्टॉपेज नहीं है और एक अपसाइड मूव, अपसाइड ट्रेंड इसमें कंटिन्यू है। वहीं पर हम गोल्ड में देख रहे हैं, गोल्ड में मूवमेंट तो ऊपर की है पर ऊपर कहीं ना कहीं आप भी इस चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं कि ऊपर के प्राइसेस पे एक प्राइसेस को होल्ड किया हुआ है, ना ऊपर जा रहा है मार्केट ज़्यादा ना नीचे आ रहा है। जबकि हमने सिल्वर में देखा लगातार एक स्ट्रेट अपसाइड रैली कंटिन्यू है। थोड़ा सा आगे चलते हैं पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का ट्रेंड हमें नज़र आ रहा है।
यहाँ पर अगर हम बात करें, हमारे सामने मार्केट धीरे धीरे ऊपर की साइड बढ़ता चला गया और यहाँ इस तरीके से अभी मार्केट ऊपर है। करंट प्राइस है sixty seven thousand two hundred eleven. आगे का देखते हैं किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है और थोड़ा सा आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। यहाँ पर अगर हम देखें, इस करेक्शन के बाद मार्केट में थोड़ा उछाल आया, मार्केट ऊपर गया और ऊपर के प्राइसेस को इसने कंटिन्यू रखा। थोड़ी सी करेक्शन आने की कोशिश हुई, पर ये आ, इन प्राइसेस को मार्केट ब्रेक नहीं किया। इसमें एक प्राइस था जिसकी मैं बात करता था 62,300, वो मार्केट ने ब्रेक नहीं किया। जो इसका उस टाइम का जो लो लगा था वो था 62,700 का एक लो लगा। वहाँ पर मार्केट को दो बार सपोर्ट मिला और मार्केट ने वहाँ से एक और रैली अपनी स्टार्ट कर दी जो अभी आपके सामने है। देखिए एक चीज़ ज़रूर है कि फर्दर बाइंग अगर आप कर भी रहे हैं, मतलब बाइंग लेके चल भी रहे हैं, तो आपका स्टॉप लॉस ज़रूर आप मेंटेन करके चलिए। जिस तरीके से मार्केट ऊपर मूव कर रहा है तो सेलिंग या फिर करेक्शन वो आने के चांसेस उतने ही ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। आप अगर अपसाइड मूव लेके चल रहे हैं, अभी के हिसाब से क्या होगा उसकी भी हम बात करेंगे और थोड़ा आगे चल के कहाँ पर हमें डाउन ट्रेंड लगने लगेगा या फिर जो करेक्शन फेज़ है वो स्टार्ट हो जाएगा उसकी भी हम बात करेंगे। और थोड़ा सा आगे चलते हैं हम चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें, मार्केट एक जिगजैग रैली लेके आगे चल रहा था और इसमें एक अपसाइड मूव, यहाँ पर फिर down side down trend, down trend में इसने यहाँ भी इसी तरीके का एक ट्रेंड था कि जो नीचे का जो प्राइस था वो इसने ब्रेक नहीं करा था, जो इससे पहले एक लगा हुआ था प्राइस फिफ्टी सेवन थाउजेंड के नीचे का, और फिर वहाँ से मार्केट में एक अपसाइड रैली बननी शुरू हो गई जो अभी तक कंटिन्यू है। करंट प्राइस है sixty seven thousand three hundred two. आगे की क्या चांसेस हैं? देखिए दोस्तों, सिल्वर में स्ट्रेंथ कंटिन्यू है। ऊपर में अभी कुछ आ, ऐसा नहीं है कि कुछ सिक्सटी एट थाउजेंड का एक मैं टारगेट देखता था वो शायद लग जाए मार्केट में, और वहाँ पर फिर मार्केट को एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिला, वहाँ से ज़रूर टर्न आ सकता है, पर उससे पहले अभी एकदम से कुछ टर्न आता हुआ भी अभी नहीं लग रहा। मार्केट का सबसे पहले कंसोलिडेशन फेज या एक स्ट्रेट करेक्शन आनी चाहिए। अभी तो गोल्ड में भी प्राइस स्टेबल है, गोल्ड में भी अभी वो एक करेक्शन जो है वो स्टार्ट होगी, उसके बाद सिल्वर का एक ट्रेंड नीचे की तरफ बनना शुरू होगा। और इन दोनों चीज़ों का एक मेन फैक्टर ये है, क्रूड ऑयल में जो कंटिन्यूस एक रैली हमें नज़र आ रही है, लगातार ऊपर के प्राइसेस नए हाई पे नया हाई लगता चला जा रहा है। वहाँ पर एक तेज़ी हम बहुत टाइम से एक्सपेक्ट कर रहे हैं जो कंटिन्यू है अभी तक, ठीक है। और थोड़ा सा आगे चलते हैं हम डेली चार्ट्स की तरफ, वहाँ देखते हैं क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम बात करें, इस तरीके से सिल्वर में एक रैली थी, उसके बाद कंसोलिडेशन, डाउन साइड, और इन प्राइसेस को सिल्वर ने होल्ड किया। ये यहाँ से थोड़ा सा एक अपसाइड मूव लेके, यहाँ सिर्फ एक चीज़ है जो थोड़ा सा रेजिस्टेंस के लिए हो सकती है, वो ये कुछ प्राइसेस हैं यहाँ इस रेंज में सेवेंटी थाउजेंड से सिक्सटी एट थाउजेंड, ये कुछ रेंज है जो एक रेजिस्टेंस बना सकती है। इन प्राइसेस पे अगर सिल्वर आती है और वहाँ पर फिर सेलिंग स्टार्ट होने के चांसेस शायद रह सकते हैं। देखिए जब तक कंटिन्यूस ये अप ट्रेंड है तब तक तो कहना थोड़ा सा मुश्किल है, पर इन प्राइसेस पे थोड़ा सा भी कंसोलिडेशन आएगा तो वो डायरेक्ट एक डाउन साइड के लिए शायद एक स्टार्ट मिल पाएगा इसे। डाउन साइड भी ऐसी नहीं कि एकदम से आपको ये लगे कि साठ हज़ार का लेवल आ जाएगा, थोड़ी करेक्शन की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये है। अब हम वापस चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। अब हम उन लेवल्स की बात करते हैं जो हमारे लिए आज इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। देखिए सबसे पहली चीज़ कि अभी के मार्केट के हिसाब से जो अभी चल रहा है इसमें एक प्राइस है sixty six thousand five hundred. ये अगर नीचे में ब्रेक होता है तो ही मार्केट इंट्राडे में कंसोलिडेशन फेज में एंटर करेगा, अदरवाइज अभी इसके कोई चांसेस लग नहीं रहे। मतलब जिस तरीके से मार्केट ने एक अपसाइड रैली दिखा रखी है sixty six thousand five hundred ये पहला प्राइस है। उसके नीचे एक प्राइस रहेगा जो इसमें थोड़ा सा करेक्शन के लिए सपोर्ट करेगा, वो प्राइस यहाँ पर है sixty five thousand one hundred. इन लेवल्स को आप ध्यान रखिए, sixty five thousand one hundred जब तक ब्रेक नहीं होता आप फ्रेश सेलिंग बिल्कुल आप सिल्वर में अवॉइड कीजिए। जो भी आप अगर बाइंग कर रहे हैं, बाइंग का कोई पर्टिकुलर स्टॉप लॉस जैसे अभी के हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ करंट मार्केट के हिसाब से, पर मार्केट इंट्राडे में मेरे हिसाब से एक करेक्शन ज़रूर दिखाएगा, फिर वहाँ से फिर से एक रन ले सकता है ऊपर के लिए, ऐसा ज़रूर हो सकता है। पर इन लेवल्स पे जिस जिस प्राइस पे अभी सिल्वर है यहाँ पर बाइंग करना थोड़ा सा रिस्की ज़रूर रहेगा। नीचे के प्राइसेस में sixty five thousand one hundred जब तक ब्रेक नहीं होता तब तक आप फ्रेश सेलिंग अभी ना सोचें, ठीक है। और नीचे में अगर इसके बाद भी एक डाउन साइड का ट्रेंड चलता रहता है तो जो प्राइस अब होगा वो सिल्वर में रिवर्सल के लिए काउंट होगा। रिवर्सल कहाँ पर आएगा? यहाँ पर sixty three thousand three hundred, ठीक है। ये प्राइस ब्रेक होने पर एक बहुत अच्छी करेक्शन हमें देखने को मिलेगी, पर ये प्राइस जब ब्रेक होगा तब, अभी आ, सिल्वर को टाइम लगेगा, मार्केट कंसोलिडेट होगा, उसके बाद आगे का क्या ट्रेंड रहेगा क्या नहीं रहेगा वो हम तब देखेंगे। पर ये प्राइस जब तक ब्रेक नहीं होता सिल्वर में कोई रिवर्सल का कोई चांस अभी नहीं है। इस प्राइस के ब्रेक होने के बाद एक करेक्शन का फेज़, एक वाइड रेंज में कंसोलिडेशन, इस तरीके का एक ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा sixty five thousand one hundred के ब्रेक करने के बाद, ठीक है। और जो बिल्कुल ही सिल्वर को एक डाउन ट्रेंड में ले आएगा, जिस ट्रेंड में गोल्ड ऑलरेडी एंटर कर चुका है। आप भी सोच रहे होंगे कि गोल्ड तो ऊपर की साइड आ रहा है तो डाउन ट्रेंड में कहाँ एंटर किया। देखिए, जब हम बहुत बड़े टाइम फ्रेम पे देखते हैं तो यहाँ पर हमें इस तरीके के प्राइस नज़र आते हैं, fifty six thousand, forty seven thousand. यहाँ से अगर कोई अपसाइड रैली इतनी आ जाती है, हम इंट्राडे में देखते हैं तो हमें थोड़ा सा ऐसा ज़रूर लगता है कि मार्केट अब ऊपर जाना शुरू हो गया, पर आप अगर देखेंगे तो ट्रेंड नीचे का है। गोल्ड में भी मोर देन 8000 पॉइंट्स की एक करेक्शन आ चुकी है अपने हाईएस्ट पॉइंट से। सिल्वर में जो करेक्शन 8000 के हिसाब से सिल्वर में ये करेक्शन काफ़ी ज़्यादा पॉइंट्स की होनी चाहिए थी, पर सिल्वर अभी अपने आप को लोएस्ट लेवल से भी काफ़ी ज़्यादा रिकवर कर चुकी है। तो सिल्वर में थोड़ा सा एक स्ट्रेंथ हमें इसीलिए बनती हुई नज़र आ रही है क्योंकि क्रूड ऑयल में एक स्ट्रेंथ कंटिन्यू है और उसमें भी आने वाले टाइम में कोई अभी करेक्शन बहुत मेजर नज़र नहीं आ रही। एक चीज़ ज़रूर रहेगी कि गोल्ड में अगर कोई भी करेक्शन आती है तो सिल्वर का ऐसा नहीं है कि सिल्वर लगातार ऊपर भागती रहेगी, सिल्वर में भी करेक्शन हमें देखने को मिलेगी। यहाँ से काफ़ी नीचे तक के भी लेवल्स हमें देखने को मिल सकते हैं, पर अभी उसके साइन चार्ट्स पर नहीं आए हैं। ठीक है, तो ये कुछ लेवल्स हैं जो हमारे लिए सिल्वर में इंपॉर्टेंट हैं, तो इन्हें आप ध्यान रखिएगा। फ़िलहाल इस प्राइस पे जो करंट प्राइस चल रहा है, हो सकता है कि एक कंटिन्यूस एक स्ट्रेट अपवर्ड रैली इसमें आ जाए, पर एक करेक्शन इंट्राडे में भी आ, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, और अगर मेजर करेक्शन गोल्ड में आती है तो ये प्राइस के नीचे क्लोज होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस बने रहेंगे। तो ये था मेरा Silver MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।